Hello friend, welcome to computer learning channel on YouTube. आज की वीडियो में हम सीखेंगे tally prime अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में किस तरह से आप invoice Report के लिए company logo का यूज़ कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड, इस वीडियो को एंड तक आप पूरा देखें ताकि आप सही तरीके से इस ऑप्शन का यूज़ करना सीख सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। डियर फ्रेंड, tally prime में company logo का यूज़ करने से पहले आप जो भी लोगो फाइल यूज़ करना चाहते हैं उसको पहले से आपको अपने सिस्टम के अंदर सेव करके रखना है, ठीक है। आपको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने अपने कंप्यूटर के अंदर पार्टिकुलर ड्राइव जिसका नाम डी ड्राइव है उसके अंदर एक फ़ोल्डर बना के रखा है जिसका नाम company logo है। उसको ओपन करके देखते हैं। यहाँ पर मैंने पहले से कुछ यहाँ पर इमेज है सेव करके रखी है। आपको भी अपने सिस्टम के अंदर किसी भी ड्राइव के अंदर फोल्डर बनाकर प्रॉपर आपको जो भी लोगो फाइल यूज़ करना है वो पहले से आपको सेव करके रखना है, ठीक है। सेव करते समय आपको ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि जो फाइल आप यूज़ करेंगे उसका जो टाइप है वो जेपीजी या बीएमपी ही होना चाहिए, क्योंकि tally prime अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर इन दोनों फॉर्मेट को सपोर्ट करता है, ठीक है। तो ये फर्स्ट काम है जो आपको कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, tally prime अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपको ओपन करना है। तो आप tally prime अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेंगे। उसके बाद जिस कंपनी के अंदर आप लोगो फाइल यूज़ करना चाहते हैं उस फाइल उस कंपनी को आप पहले से सिलेक्ट करके रखेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, टॉप पर आप देखेंगे ऊपर प्रिंट ऑप्शन दिखाई देता है, ठीक है। इसकी शॉर्टकट की अल्टर पी है, तो आप अल्टर पी प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक कॉन्फ़िगरेशन ऑप्शन दिखाई देता है, तो आप उसे सिलेक्ट कर कर इंटर प्रेस करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, कंपनी डिटेल वाले सेक्शन में जाना है और इसमें आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इंक्लूड company logo, ठीक है। और बाय डिफ़ॉल्ट ये आपको नो दिखाई देता है, इस पर आपको इंटर प्रेस करना है। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से जहाँ पर नो दिखाई दे रहा है आपको इसमें वाई प्रेस कर देना है कीबोर्ड के थ्रू, फिर इंटर प्रेस करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, डियर फ्रेंड, अपनी फाइल को सिलेक्ट करना है। तो इसके लिए आपको देखेंगे आपको दो तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसमें एक स्पेसिफाई पाथ होता है, एक सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव होता है और एक शो मोर होता है, ठीक है। तो स्पेसिफाई पाथ से क्या होता है डियर फ्रेंड के आपको पूरा पाथ टाइप करना पड़ता है। जैसे आप ऊपर देख रहे हैं कि ये एक पाथ टाइप करा हुआ है पहले से, C program file tally prime, ठीक है। तो इस तरह से प्रॉपर पाथ आपको टाइप करना होता है, ठीक है। तो ये कई बार डिफ़िकल्ट भी होता है क्योंकि हमें पूरा याद रखना होता है। तो सबसे बेस्ट इसमें सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव होता है, ठीक है। तो सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव पर आप सिलेक्ट कर लेंगे पहले और इंटर प्रेस करेंगे। उसके बाद आपको जिस ड्राइव के अंदर आपको इंक्लूड होना है उस ड्राइव पर आप इंटर प्रेस करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी फोल्डर के अंदर आपने जो अपनी इमेज फाइल आपने सेव करी उस फोल्डर को आपको सिलेक्ट करते हुए इंटर प्रेस करना है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको कुछ जो इमेज आपने पहले से सेव करके रखी उनके नाम आपको दिखाई देंगे। आपको जो भी लोगो फाइल यूज़ करना है उस फाइल को आप सिलेक्ट कर कर इंटर प्रेस कर देंगे, ठीक है। जिससे क्या होगा, वो फाइल आपकी सिलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड से एस्केप का यूज़ करते हुए बाहर आ जाना है।
ठीक है। अब आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, इसे चेक करने के लिए कि हमने जो फाइल सिलेक्ट करी वो प्रॉपर शो हो रही है नहीं, इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक वाउचर एंट्री में आना होगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपने पहले से कोई वाउचर एंट्री पास कर रखी तो आप पेज अप का यूज़ करके देख सकते हैं, और अगर आपने पास नहीं करी तो आप जो है आप जो है एक एंट्री पास कर दीजिए सेल्स के अंदर, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको चेक करने के लिए अपने कीबोर्ड से कंट्रोल पी प्रेस करिए, ठीक है, जो कि एक प्रिंट की शॉर्टकट की होती है। उसके बाद प्रीव्यू चेक करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से आई प्रेस करना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको फुल जूम करने के लिए अपने कीबोर्ड से एल्टर के साथ जेड यूज़ करना है, जिससे आपको फुल स्क्रीन में जो invoice Report दिखाई देगी। तो आप देखेंगे जो हमने लोगो फाइल सेलेक्ट करी है वो हमारे जो है प्रॉपर invoice Report के अंदर शो हो रही है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर शो हो रही है, हमने जो टी वी एस फाइल सेलेक्ट करी थी उसका लोगो शो हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप जो भी लोगो यूज़ करना चाहते हैं वो आपको केवल सेलेक्ट करना है, जिससे क्या होगी कि आपके invoice Report या कुछ अदर रिपोर्ट में आपको प्रॉपर शो होगी। तो इस तरह से dear friend tally prime accounting software के हम जो है company logo फाइल का यूज़ बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड, अगर आप आज की हमने हमारी बनाई हुई वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अभी तक आपने हमारे Computer Learning चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली और भी एडवांस वीडियो से आप एडवांस ऑप्शन और फीचर सीख सकें। Thank you for watching computer learning channel on YouTube.